बहुत मुश्किल होता है उस इंसान के बिना जिंदगी जीना जिसके साथ आपने जिंदगी भर साथ निभाने के सपने देखे हो कई लोगों का एक कॉमन सा कोईस्टन रहता है कि जिस इंसान को मैं इतना चाहता था आज वो हमारे पास नहीं है कई लोगों के साथ तो इतना बुरा होता है कि मैं आपको बता नहीं सकता कोई भी वस्तु इस्तेमाल के लिए होता है और इंसान प्रेम के लिए किन्तु जानते हैं सबसे ज़्यादा बुरा कब लगता है जब कोई इंसान आपसे प्रेम के बजाय आपका इसके माल करना शुरू कर दे कुछ लोगों का कहना है कि हमारी आपस में बनती ही नहीं देखिए मैं आपको एक बात बताना चाहूंगा रिष्टों का अधार होता है विश्वास और विश्वास ही आपके रिष्टों में प्रेम अस्थापित करता है तो रिष्टों में जितना ज़्यादा मिठास होगा आपको उतना ही ज़्यादा बेटर फिल होगा उस relation को निभाने में आपको उतना ही ज़्यादा अच्छा लगेगा आपको यदि कोई इंसान बार-बार परेसान कर रहा हो तो मैं समझ सकता हूँ कि आपको कितनी परेसानियों का सामना करना पड़ता होगा आपके भीतर सबसे जादे तबाही तब मस जाती है जब आपको बीती बाते याद आने लग जाती है जब आपको वो पुराने ख्याल आने लगते हैं जो आपको काफी दर दे देते हैं मैं समझ सकता हूँ आपके तकलीब को जानते हैं कुछ लोगों को धीरे-धीरे ऐसे लगने लग जाता है कि सायद उसके जिंदगी में आप खुशी आएगी ही नहीं किन्तु ऐसा कुछ भी नहीं है आप एक बात जान लो ये जिंदगी सुख और दुख का संगम है सुख भी है, दुख भी है, कठनाई भी है, परिसानियां भी है हर कुछ आपको ही जहलना होता है आपके रिष्टे में यदि छोटे-छोटे जहग रहे हो तो ये कोई दुखत बात नहीं है क्योंकि ऐसे पलों में आपको समझदारी से काम लेनी परती है आप यदि किसी भी इंसान से प्यार करते हो चाहे वो कोई लरका हो, कोई लरकी हो या फिर वो आपके परिबार के ही कोई सदस से क्यों न हो आप ये हमेशा ध्यान रखो कि आपसे कभी भी किसी परकार का कोई भूल ना हो होता क्या है? कि जब आप किसी भी इंसान से जुदा होते हो तो आपको कभी-कभी मन में ये खयाल आने लग जाते है कि कास्म ऐसा किया होता तो आज ऐसा नहीं होता आपको यदि लगे कि आपका रिष्टा आपके वज़ा से तूटा है तो आप गलत सोचते हो आप कभी भी गलत कर ही नहीं सकते अरे कोई भी इंसान कैसे चाहेगा कि उसका रिष्टा तूट जाए क्या फिर हो सकता है कि आपसे भी कोई छोटी-छोटी गलतिया हुआ हो आप ये जान लो निभाने वाला आपकी हजार गलतियों पर भी आपको माफ कर देता है और छोड़ कर जाने वाला बिना गलती के भी छोड़ देता है आप यदि किसी के चले जाने से दुखी हो तो मैं कहूंगा कि आप सायद नादान हो अरे किस बात का दुख वो छोड़ के चला गया इसी बात का दुख बिल्कुल नहीं आपका इसकदर दुखी होना गलत है क्या यदि कोई इंसान किसी को छोड़ के चला जाए तो वो जिंदगी जीने का मकसद भूल जाए बिल्कुल भी नहीं किसी को भी भूलना नहीं पड़ता है बलकि जिंदगी में आगे बढ़ना पड़ता है किसी से भी बदला लेने की कोई जरूरत नहीं है आपको और ना ही आप उस इंसान के बारे में सोचो जो आपको छोड़के चला गया अब आपको ये सोचना है कि आपको आगे क्या करना है अब आपको अपने जिन्दगी में अपने खुद के लिए क्या करना है अब आपको इन बातों पर विचार करना चाहिए और एक बात बताओं खुद को समय दो आप बस थोरा सा समय लगेगा आप ठीक हो जाओगे आपने यदि आज के दर्द को सह लिया तो जान लो आपका आने वाला कल बहुत ही खुस हाल होगा आप खुद को धन्यबाद दोगे और आप खुद पे प्रावड फिल करोगे और फिर आप खुद ही बोलोगे कि अच्छा हुआ कि वो इंसान हमारे जिन्दगी से चला गया इसलिए मैं यही कहूंगा कि आप खुस रहो हमेशा खुस रहो कब भी भी टेंसन मतलो अरे अपने लिए जियो न क्यों दूसरों के वज़े से परिशान रहते हो क्यों दुखी हो जाते हो बिल्कूल भी दुखी नहीं होना है मैं समझता हूँ कि अब आप जरूर ठीक हो गए होंगे